नमस्कार मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आज की इस नई वीडियो में आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज आप लोगों के नए चैप्टर की स्टार्टिंग करी जा रही है। प्रतिशतता प्रतिशतता आपका नाम है इस चैप्टर का, और ये चैप्टर आपके लिए, ये भी चैप्टर बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। तो स्टूडेंट्स, आप लोग इसे ध्यान से इस चैप्टर को पढ़िएगा, जिससे आप लोगों का ये चैप्टर काफ़ी ज़्यादा अच्छे से तैयार हो जाए। स्टूडेंट्स, कल आप लोगों के लिए वीडियो नहीं आ पाई थी, इसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूं, क्योंकि कल मेरी तबीयत थोड़ी अच्छी नहीं थी, तो इसलिए मैं आप लोगों के लिए वीडियो नहीं ला सका। तो स्टूडेंट्स, इसके लिए आपसे माफ़ी चाहेंगे। और आज की इस वीडियो की शुरुआत बेहतरीन तरीके से करते हुए आप सभी स्टूडेंट्स को मैं बताना चाहता हूँ कि आपका ये प्रतिशतता चैप्टर आज से स्टार्ट होने जा रहा है और आपका दो तीन लेक्चर में ये भी चैप्टर फाइनल हो जाएगा। इसी के साथ साथ अपना ये नौवां चैप्टर स्टार्ट है। आपका आठ चैप्टर मैंने ऑलरेडी पढ़ा दिया है, जो कि आप अगर नहीं जान पा रहे हैं, आप नहीं अगर देख पा रहे हैं तो प्लेलिस्ट दी गई है चैनल में, वहाँ से आप जा कर के देख सकते हैं। चैप्टर वाइज पूरा आपका नाइन चैप्टर तक, नौ नौ चैप्टर तक आपका पढ़ाया जा चुका है। मतलब ये नौवां चैप्टर आपका पढ़ाया जा रहा है और आठ चैप्टर तक पढ़ाया जा चुका है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको प्रतिशतता में कुछ पता होना चाहिए प्रतिशतता के बारे में कि प्रतिशतता होता क्या है। तो आपको प्रतिशतता से एक चीज़ मिल रही होगी, प्रतिशत। प्रतिशत जो मिल रहा है, तो प्रतिशत क्या होता है आपको पता है। प्रतिशत का निशान इस प्रकार से बनाया जाता है, इस प्रकार से होता है प्रतिशत का निशान। और प्रतिशत जो होता है, प्रतिशत होता है एक, प्रतिशत एक भिन्न है जिसका हर क्या होता है, सौ होता है। जैसे अगर पाँच प्रतिशत बताया जाए तो पाँच प्रतिशत क्या है, एक भिन्न, पाँच प्रतिशत को क्या करेंगे, भिन्न है एक, इसमें क्या हो जाएगा, प्रतिशत जब हटाया जाएगा तो ये एक भिन्न के रूप में मिल जाएगा। जैसे पाँच बटे यहाँ पे सौ हो जाएगा, तो ये आपका क्या हो जाएगा, एक भिन्न के रूप में मिल जाएगा। यही होता है आपका प्रतिशत। तो प्रतिशत का जो निशान होता है, इसको हटाने के लिए क्या किया जाता है, सौ से यहाँ से भाग कर दिया जाता है। इसी को भिन्न में सौ सौ ले आया जाता है, इसी को कहते हैं प्रतिशत। तो स्टूडेंट्स, आपको अब प्रतिशतता में प्रतिशत पता चल गया होगा कि प्रतिशत क्या होता है। इसी के साथ चलते हैं, आपके सामने इसमें कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूलाज दिए हुए हैं जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फार्मूला है। तो स्टूडेंट्स, आपके सामने जो यहाँ पे मैं फार्मूला आपके सामने लेकर के आया हूँ, वो फार्मूला जो भी आपके हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको फार्मूला याद करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर आप फार्मूला याद रखते हैं तो आपके एग्ज़ाम में बिना टाइम गंवाए, बिना टाइम वेस्ट किए आप अच्छे से सारे के सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे, जो है आप उसमें सारे के सारे क्वेश्चन आप कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए आपके सामने दस फार्मूला दिया हुआ है प्रतिशत से, तो आपको ये दसों फार्मूला याद होना चाहिए। और ये आपको मैं आपको यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला, चार इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला जो यहाँ पे दिया हुआ है उसे मैं आपको बता दे रहा हूँ। और आप इसे जो और सारे फार्मूला है वो भी आप याद जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि ये सारे फार्मूला भी आ जाते हैं। यहाँ पे देखिएगा पहला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला है आपका, यदि यक्स का मान y से आर प्रतिशत अधिक हो तो y का मान x से कम है।
तो क्या हो जाएगा, कितना कम हो जाएगा? यदि यक्स का मान y से आर प्रतिशत अधिक होता है तो y का मान यक्स से कितना प्रतिशत कम होता है, जो यहाँ पे दिया हुआ है आर अपान, यानी आर अपान सौ प्लस आर गुणे में सौ प्रतिशत, इतना प्रतिशत आपका कम हो जाएगा। क्या क्या कम हो जाएगा, y का मान कम हो जाएगा। तो ये आपको फार्मूला याद होना चाहिए। अगर कहीं पे इस प्रकार से आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाता है तो आप डायरेक्ट फार्मूला लगा करके क्वेश्चन सॉल्व कर पाते, कर सकते हैं। यहीं पे अगला क्वेश्चन जो फार्मूला है, यदि वाई यक्स का मान वाई वाई से आर प्रतिशत कम हो तो वाई का मान यक्स से कितना प्रतिशत अधिक होगा, कितना प्रतिशत हो जाएगा, आर बटे आर सौ माइनस आर गुणे में सौ प्रतिशत, इतना जो है आपका ये अधिक हो जाएगा, y का मान एक्स से इतना प्रतिशत अधिक हो जाएगा। इसी के साथ जो अगला आपका जो दिया हुआ है फार्मूला छः दस पॉइंट छः दस पॉइंट सात जो है दो फार्मूला है, एकदम से सेम है, पहले के जैसे ये वाला फार्मूला है और दूसरे के जैसे ये वाला फार्मूला है। इसमें क्या दिया है, यदि आपका किसी वस्तु की कीमत में आर प्रतिशत की वृद्धि हो तो खर्च में वृद्धि न होने के लिए वस्तु की खपत में कितनी कमी होनी चाहिए, इतनी कमी होनी चाहिए। इसी प्रकार से यदि वस्तु की कीमत में आर प्रतिशत की कमी हो तो खर्च में कमी न होने के लिए वस्तु की खपत में वृद्धि कितनी होनी चाहिए, इतना प्रतिशत वृद्धि होनी चाहिए। स्टूडेंट्स आपके सामने ये सारे जो फार्मूला दिए हुए हैं बहुत ही ज़रूरी फार्मूला है, इसलिए आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो उसमें आप इस सारे फार्मूलों को लिख लीजिए और अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिए। तो चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं। आपका जो क्वेश्चन है क्वेश्चन से स्टार्टिंग कर देंगे और अच्छे तरीके से आपको यहाँ से समझते रह चलना है। स्टूडेंट्स आपको अपना कॉपी पेन साथ में लेकर के बैठना है, आपको सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व करते चलना है हमारे साथ में, और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ, जिससे आपके सभी दोस्त आप ये वीडियो देख सकें और पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्ज़ाम की तैयारी बेहतरीन तरीके से कर सकें। इसलिए आप इस वीडियो को तुरंत शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा स्टूडेंट, क्योंकि लाइक करने में आपका कोई रुपया नहीं लगता है, तो आप लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को ज़रूर देखते रहिए। रोज़ आपको सुबह सात बजे क्लासेज मिल जाएगी। कल आपकी क्लासेज नहीं हो पाई थी, थोड़ी जो है तबीयत न सही होने के कारण, लेकिन आपको रोज़ यहाँ पर क्लासेज मिलती रहती है। यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन है, यदि ए का वेतन बी से पच्चीस प्रतिशत अधिक हो तो बी का वेतन ए से कितने प्रतिशत कम होगा। स्टूडेंट्स आपको मैंने अभी एक फार्मूला आपको बताया था पहले ही, 7.4 यानी 7.4 वाला फार्मूला जो आपको अभी दिखाया था, ऊपर आप देख भी सकते हैं, एकदम से वही क्वेश्चन आपके सामने आ गया। यक्स का मान y से आर प्रतिशत अधिक है तो y का मान x से कितना प्रतिशत कम होगा, आर बटे सौ प्लस आर गुणे सौ प्रतिशत। ये आपको फार्मूला एकदम से दिया हुआ है, बस आपको यहाँ पे फार्मूले पे रख देना है, आंसर आपका आ जाएगा। कैसे आ जाएगा, यहाँ पे ए का वेतन यानी एक्स का वेतन वाई से कितना अधिक है, पच्चीस परसेंट अधिक है, ठीक है।
तो स्टूडेंट्स आपका यहाँ पे जो आर की वैल्यू क्या दी हुई है 25 परसेंट, यानी आर की वैल्यू क्या दी हुई है आपका 25 प्रतिशत। जब आपकी आर की वैल्यू दी हुई है तो आपको फार्मूला पता हो है कि क्या होता है आपका फार्मूला यहाँ पे हो जाता है बी का वेतन ए से कितने प्रतिशत कम होता है, कम होगा। तो फार्मूला इसका हो जाता है आर बटे सौ प्लस आर और गुणे में कितना हो जाता है सौ, ये कितना हो जाता है टोटल का प्रतिशत हो जाता है। तो यहाँ से अगर हम वैल्यू निकालेंगे तो हमारी क्या आ जाएगी, बी का ए के वेतन में कितने प्रतिशत कमी होगी वो हमारी वैल्यू आ जाएगी। तो आर की वैल्यू हमें यहाँ पे दी हुई है, बस आपको थोड़ा सा फार्मूला याद रखना है। अगर आप फार्मूला याद नहीं रखते हैं तो आपको यहाँ पे थोड़ा लॉन्ग रूप से लॉन्ग जो है आप यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो उसमें आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट होगा। इसीलिए जो है आपको शॉर्ट ट्रिक बताया जाता है पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम में। अगर आप शॉर्ट ट्रिक यूज़ करेंगे तो आपका टाइम भी वेस्ट नहीं होगा और आप अच्छे से क्वेश्चन भी कर पाएंगे। तो देखिएगा यहाँ पे रखते हैं हम वैल्यू जो है, जो भी हमारी वैल्यू दी हुई है आर की वैल्यू और फार्मूले की जो फार्मूला दिया हुआ है उसमें रख देते हैं। तो जब हम फार्मूला में रखेंगे आर की वैल्यू, आर क्या दी हुई है 25 दी हुई है, तो यहाँ पे हम 25 रख देंगे, 25 हो जाएगा क्योंकि आर अपान सौ, सौ प्लस में कितना हो जाता है आर हो जाता है, तो आर की वैल्यू 25 और गुणे में कितनी हो जाती है 100 हो जाता है, और ये टोटल क्या हो जाएगा प्रतिशत हो जाएगा। तो जब हमारे यहाँ पे इतना प्रतिशत हो जाएगा तो अब हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, देखिएगा यहाँ पे हो जाएगा 25 बटे में 125, तो 25 बटे 125 गुणे में कितना हो जाएगा 100, और टोटल क्या हो जाएगा प्रतिशत हो जाएगा। अब आपको पता है 25 से 125 कट जाएगा, कितना हो जाएगा 25, 25 पंचे, यानी 25 का 5 से गुणा होगा तो 125 हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे क्या बच गया 5 बच गया नीचे, और फिर 5 को अगर काटेंगे यहाँ पे तो 20 हो जाएगा। तो टोटल हमारे पास वैल्यू क्या आ गई 20 आ गई, और यहाँ पे प्रतिशत लगा है तो प्रतिशत भी लग जाएगा। तो यहाँ पे वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी 20 प्रतिशत आ जाएगी। तो यही आपका एकदम से राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ए का वेतन यदि बी से 25 प्रतिशत अधिक है तो बी का वेतन ए से कितने प्रतिशत कम होगा 20 प्रतिशत कम होगा। ये इस तरीके से आपको यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करना था, एकदम फार्मूला बेस्ड था। अगर आप फार्मूला याद रखते हैं तो आपका क्वेश्चन एकदम आसानी से लग जाता है। तो यहाँ पे बी वाला आंसर आपका आ रहा है क्योंकि बी वाला ऑप्शन में हमें 20 प्रतिशत प्राप्त हो रहा है, तो बी वाला आंसर आपका एकदम से राइट आंसर हो जाएगा। स्टूडेंट्स आपको क्या करना था, थोड़ा फार्मूला पे जो है ये क्वेश्चन था तो आपको फार्मूला रख देना था, फार्मूले से आपका ये क्वेश्चन लग गया। और अगर आप इसे थोड़ा लॉन्ग रूप से लगाना चाहें तो वो भी मैं आपको बता दूं कि कैसे लगाया जाएगा। फार्मूला अगर नहीं लगाना चाहते हैं, लॉन्ग लगाना चाहते हैं, क्योंकि लॉन्ग भी आपको जानना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप लॉन्ग नहीं जानेंगे तो आपको फार्मूला बेस्ड भी थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है। देखिएगा अगर दिया है ए का वेतन बी से कितना 25 प्रतिशत अधिक है, तो मान लेते हैं कि बी का वेतन कितना है, बी का वेतन मान लिया सौ रुपये है, मानेंगे बी का वेतन कितना, सौ रुपये दिया हुआ है, और तो हमारे पास ए की ए का वेतन कितना हो जाएगा, ए का वेतन दिया है बी के वेतन से पच्चीस प्रतिशत अधिक है, यानी बी का जो है ए का वेतन क्या हो जाएगा, सौ रुपया हो जाएगा, और प्लस में क्या हो जाएगा, पच्चीस प्रतिशत अधिक है बी के वेतन से, तो बी के पच्चीस प्रतिशत हो जाएगा, यानी सौ का पच्चीस प्रतिशत निकाल लिया जाएगा। ठीक है, तो पच्चीस प्रतिशत जब निकालेंगे तो यहाँ पे पच्चीस बटे सौ हो जाएगा, सौ गुणे पच्चीस बटे सौ, तो यहाँ से क्या हो जाएगा सौ और पच्चीस, यानी टोटल वैल्यू क्या आ जाएगी एक सौ पच्चीस रुपये। तो यहाँ पे हमारे पास ये दोनों रुपये में आ गई वैल्यू, क्या आ गई बी की वैल्यू, यानी बी का जो हमारा वेतन था वो दिया है मान लिया सौ रुपये, तो ए का वेतन कितना हो जाएगा पच्चीस प्रतिशत अधिक हो जाएगा, तो ए के ए का जो है वेतन हमारा कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस रुपये हो जाएगा। अब आपको पता है जब ए का वेतन आ गया एक सौ पच्चीस रुपये और बी का वेतन आ गया सौ रुपये दिया हुआ है, मतलब पहले से मैंने मान लिया है, तो क्या होगा बी का वेतन ए से कितने प्रतिशत कम है। अब आपको पता है कि बी का जो वेतन है सौ रुपये है और ए का वेतन कितना मिल गया एक सौ पच्चीस रुपये है, तो कितने रुपये बी का वेतन कम है, एक सौ पच्चीस में से सौ घट जाएगा तो टोटल आपका कितना वेतन कम है बी का, बी का वेतन कम है पच्चीस रुपये। पच्चीस रुपये तो कम है, लेकिन हमें इसे प्रतिशत में निकालना है, तो पच्चीस हो जाएगा हमारे पास प्राप्तांक और पूर्णांक क्या है एक सौ पच्चीस हो गया, तो पच्चीस बटे एक सौ पच्चीस गुणे सौ कर दिया जाएगा, प्रतिशत आ जाएगा। तो आपको एकदम से अगर आप पहले जैसे आप डायरेक्ट फार्मूला लगाना चाहें तो डायरेक्ट लगा सकते हैं, अदरवाइज आप सॉल्व करेंगे तो आएगा बाद में वही, बस थोड़ा सा आपको यहाँ पे सॉल्व करना पड़ेगा। तो जो हमारे पास जो है बी का वेतन कितना कम था, पच्चीस कम था, और ए का वेतन कितना आ गया था एक सौ पच्चीस रुपये आ गया था, और गुणे में सौ कर दिए, देखिएगा फिर से वही आ गया आर अपान सौ प्लस आर गुणे सौ, एकदम से वही आ गया। तो ये आपको डायरेक्ट भी लगा सकते हैं और अगर चाहें तो आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे वैल्यू क्या आ गई थी, बीस प्रतिशत आ गई थी। अगर आप चाहें तो लॉन्ग रूट से लगाएं, अगर आपका जो है कुछ आपको फार्मूला याद है तो आप फार्मूले पे लगा सकते हैं, लेकिन अगर आपको फार्मूला नहीं याद है तो आपको ये लगाना ज़रूरी है, इसलिए मैंने आपको ये भी ट्रिक बता दिया। तो स्टूडेंट्स आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा, लेकिन आप फार्मूला याद रखिएगा जिससे आपको आसानी हो और जल्दी से क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाए। इसी से रिलेटेड आपके सामने एक अगला क्वेश्चन है, ये भी आपका एकदम से फार्मूला बेस्ड है, जो कि अभी ऊपर बताया गया उसी प्रकार से है, लेकिन इसमें थोड़ा सा चेंजिंग है। क्या चेंजिंग है देखिएगा, यहाँ पे ए का वेतन जो है बी के वेतन से तीस प्रतिशत कम है। वहाँ पे क्या था, बीस पर जो है बीस प्रतिशत ज़्यादा था, और यहाँ पे क्या है कम है, तो बी का वेतन ए से कितना कम जो है अधिक होगा। अब आपको पता है जब यहाँ पे कम होता है तो क्या हो जाता है, इसकी जो है फार्मूला क्या हो जाता है, आर अपान सौ माइनस आर गुणे में सौ हो जाता है, ये आपका फार्मूला हो जाता है। ठीक है, तो बस हम इसी फार्मूले पर लगा देंगे और आपका आंसर आ जाएगा, आंसर आपका तुरंत आ जाएगा। बस आपको थोड़ा सा ये भी ध्यान देना था, फार्मूला एकदम से फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, बस आप फार्मूला याद रखेंगे तो आपका एकदम से आंसर ज़रूर आ जाएगा। तो स्टूडेंट्स चलिए यहाँ पे लगा देते हैं, आर की वैल्यू हमारे पास मिल चुकी है तीस प्रतिशत। तो आर की वैल्यू जब हमारे पास तीस प्रतिशत है तो हम क्या करेंगे, यहाँ से आर की वैल्यू हमारे पास तीस प्रतिशत दी हुई है तो हम क्या रख देंगे, आर अपान सौ माइनस are और गुणे में कितना सौ, ये हमारे पास वैल्यू दिया हुआ है प्रतिशत में, क्योंकि यही हमारा फार्मूला होता है। तो हम इसमें आर की वैल्यू रख देंगे तीस बटे सौ माइनस तीस और गुणे में सौ हो जाएगा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा हमारे पास वैल्यू तीस गुणे सौ और बटे में क्या हो जाएगा, तीस सौ में से तीस जाएगा तो सत्तर हो जाएगा। यहाँ से ये कट जाएगा तो हमारे पास टोटल वैल्यू आ गई तीन सौ और बटे में क्या आ गई सात, तीन सौ बटे सात। तो जब हमारे पास वैल्यू तीन सौ बटे सात आ गई तो जब हम इसे काटेंगे तो क्या हो जाएगा, सात से काटेंगे तो हमारे पास वैल्यू मिल जाएगी यहाँ पे forty two point eight five, forty two point में एट फाइव मिल जाएगी वैल्यू। तो यही हमारी कितना हो जाएगा forty two point eight five यानी बयालीस दशमलव आठ पाँच प्रतिशत आपकी वैल्यू मिल जाएगी। यही आपका एकदम से राइट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा स्टूडेंट। तो हमें भी यहाँ पे मिल रहा है बी वाला ऑप्शन, तो बी वाला ऑप्शन आपका एकदम से राइट हो जाएगा। बस आपको थोड़ा सा फार्मूला याद रखना था इसमें, ये आपका दो फार्मूला बन जाता है जो कि मैंने आपको बताया था, एकदम से वही फार्मूला आपको अभी देखिए फार्मूला जो मैंने बताया उसी पे एकदम क्वेश्चन आ भी गया। तो ये आपको फार्मूला याद रखना जरूरी है, ऐसे बहुत से क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं और अगला क्वेश्चन आपके लिए है, एक टीवी सेट पर दस प्रतिशत की कटौती करने के करने पर सोलह सौ पचास रुपये गिर जाते हैं, टीवी का वास्तविक मूल्य क्या होगा। तो आप यहाँ पे देखिएगा, आपको कभी-कभी क्या होता है, आपका होता ये है कि आपके ऑप्शन देखने के पर भी आंसर लग जाता है। अगर आप ऑप्शन देखें तो भी आपका आंसर लग जाता है। कैसे लग जाता है, देखिए यहाँ पे सोलह सौ पचास रुपये हैं और दस परसेंट की कटौती करने पर ये सोलह सौ पचास आया है। तो अगर हम कटौती कर रहे हैं दस प्रतिशत की तो सोलह सौ पचास आ रहा है, तो हम इसमें से अगर किसी का दस प्रतिशत निकाल लें और सोलह सौ पचास आ जाए वैल्यू तो वही हमारा आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं पहले तो आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ एक हिसाब से, फिर आपको अगला क्वेश्चन भी बता दिया जाएगा कि आपको लगाना कैसे है। तो आपको देखिएगा यहाँ पे अगर आपको ऐसे क्वेश्चन मिल जाते हैं कि ऑप्शन से भी थोड़ा मिल रहा है, मैचिंग हो रहा है, तो आप जो है बिना संदेह के ऑप्शन से लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पे 1650 आ रहा है ना, दस प्रतिशत, दस प्रतिशत किसी कोई संख्या दी हुई है, कोई वैल्यू दी हुई है इन चारों में से, जिसका दस प्रतिशत कितना आ रहा है, सोलह सौ पचास आ रहा है। तो हम कौन सा यहाँ पे ऑप्शन कोई भी ले लेंगे। जैसे हम यहाँ पे अगर देखिए पहला ऑप्शन लेते हैं तो पहला ऑप्शन क्या दिया है आपका एक सौ पचहत्तर यानी सत्रह हज़ार पाँच सौ। सत्रह हज़ार पाँच सौ का अगर दस प्रतिशत निकालते हैं तो कितना आ जाता है हमारे पास वैल्यू, आ जाता है सत्रह सौ, सत्रह सौ पचास रुपये आ जाता है। इसी प्रकार से अगर हम सत्रह सौ पचास, सत्रह हज़ार आठ सौ पचास का निकालते हैं तो एक सौ अठहत्तर दशमलव कितना आ जाएगा, सॉरी एक सौ सत्रह सौ पचासी रुपये आ जाएगा। पंद्रह सौ जो है पंद्रह सौ पैंसठ का निकालते हैं तो ये पंद्रह, पंद्रह हज़ार छः सौ पचास का निकालते हैं तो पंद्रह सौ पैंसठ आ जाता है। इसी प्रकार से अगर हम एक सौ जो है एक सोलह हज़ार, सोलह हज़ार पाँच सौ का दस प्रतिशत निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, सोलह सौ पचास रुपये आ जाएगा। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। आप यहाँ पे एक बात हमारी समझ पाए होंगे अगर आप ध्यान से देखे होंगे कि हमें यहाँ पे पहले बता दिया गया है कि हम 10 प्रतिशत की जब कमी करते हैं, यानी किसी संख्या की इन चारों में से किसी संख्या का 10 परसेंट जब निकालते हैं तो 1650 प्राप्त हो जाता है। तो हम यहाँ से डायरेक्ट लगा सकते हैं कि कैसे यहाँ पे लगाया जाए कि हमारे पास 10 प्रतिशत मिल जाए। तो हम सोलह सौ, सोलह हज़ार पाँच सौ का जब प्रतिशत निकालते हैं दस प्रतिशत तो हमें सोलह सौ पचास मिलता है। तो इसीलिए हमारा ये आंसर हो जाता है। अब हम अगर इसे थोड़ा जो है सॉल्व करें बिना ऑप्शन के तो बिना ऑप्शन के आपका ये सॉल्व होगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आपको ये ध्यान देना है, मान लेते हैं कि टीवी का जो टीवी सेट का मूल्य था, जो आपका वास्तविक मूल्य था एक्स रुपए था, तो जब हमें यहाँ पे बताया गया है दस परसेंट की कटौती करने पर उसके दाम में से सोलह सौ पचास रुपये कम हो जाता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, दस प्रतिशत उसकी कमी कर देंगे, यानी एक्स में से क्या करेंगे, एक्स का दस प्रतिशत निकाल लेंगे, एक्स का एक्स का क्या करेंगे, दस प्रतिशत। तो एक्स का दस प्रतिशत आपको निकालना पता होगा कि एक्स का दस प्रतिशत निकालेंगे तो एक्स गुणे दस बटे सौ हो जाएगा, ठीक है। एक्स का दस प्रतिशत निकालेंगे जब, तो ये क्या हो जाता है, एक्स में से सोलह सौ पचास रुपये की कमी हो जाती है। तो सोलह सौ पचास एक्स में माइनस सोलह सौ पचास कर देंगे। अब यहाँ पे हमें इसे सॉल्व कर लेना है, बस हमारे वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि हमारे पास बताया हुआ था कि टीवी सेट में से दस प्रतिशत की कटौती करने पर उसके दाम में सोलह सौ पचास की कमी हो जाती है। तो अगर हम एक्स रुपये था मान लिया टीवी सेट का मूल्य, उसमें से जो है इसकी दस प्रतिशत की कमी करेंगे तो उसके मूल्य में से इतना सोलह सौ पचास रुपये की कमी हो जाएगी, ठीक है। तो ये हमारे एकदम से जो जैसा बताया था वैसे ही हमने रख दिया, अब इसे हमें केवल सॉल्व करना है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक्स बटे दस हो जाएगा, तो एक्स माइनस एक्स बटे दस बराबर क्या हो जाएगा, एक्स माइनस सोलह सौ पचास रुपये। अब यहाँ पे दस एक्स माइनस एक्स हो जाएगा, दस एक्स माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो दस एक्स माइनस एक्स हो जाएगा ऊपर, क्योंकि यहाँ से एक बटे में लासा लेंगे तो दस एक्स माइनस एक्स और बटे में क्या हो जाएगा दस, और बराबर में आ जाएगा आपका यहाँ से एक्स माइनस सोलह सौ पचास रुपये, एक्स माइनस सोलह सौ पचास रुपये, ठीक है। तो यहाँ से हमें वैल्यू मिल जाएगी दस एक्स माइनस एक्स बटे दस बराबर एक्स माइनस सोलह सौ पचास रुपये। तो जब हमारे पास यहाँ पे ये वैल्यू मिलेगी, दस में से जाएगा तो नौ एक्स हो जाएगा, नौ एक्स बटे दस बराबर एक्स माइनस सोलह सौ पचास रुपये। अब यहाँ पे हमें बटा एक करेंगे, इसका तिरछा गुणा कर दिया जाएगा तो नौ एक्स हो जाएगा, यहाँ पे बराबर में दस एक्स हो जाएगा और दस एक्स माइनस सोलह हज़ार पाँच सौ हो जाएगा। तो ये हमारे, हमने क्या किया, इसमें दस से गुणा कर दिया, इसमें एक्स से गुणा कर दिया। तो यहाँ पे जो है इसे हम इधर पक्षांतर करेंगे, इसे इधर पक्षांतर करेंगे, तो हमारे पास मिल जाएगा दस एक्स माइनस नौ एक्स, दस एक्स माइनस में नौ एक्स हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा दस एक्स माइनस नौ एक्स बराबर सोलह हज़ार पाँच सौ। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, सोलह हज़ार पाँच सौ हो जाएगा, क्योंकि दस में से नौ एक्स जाएगा तो एक्स आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू हमें मिल चुकी है यहाँ पे सोलह हज़ार पाँच सौ। तो एक्स हमारा क्या था, एक्स हमारा था टीवी का वास्तविक मूल्य, क्योंकि हमने टीवी का वास्तविक मूल्य एक्स माना था, तो एक्स की वैल्यू हमें मिल चुकी है सोलह हज़ार पाँच सौ। तो अगर आप बिना ऑप्शन के लगाना चाहें तो इस प्रकार से लगा सकते हैं। इसे अगर शॉर्ट ट्रिक में लगाना चाहें तो सोलह सौ पचास दिया था, तो सोलह सौ पचास को क्या करेंगे, सौ से गुणा कर दिया जाएगा, सोलह सौ पचास और बटे में दस प्रतिशत दिया था तो दस लिख दिया जाएगा और बराबर में आपका क्या हो जाएगा, इसे सॉल्व कर लिया जाएगा। तो दस से यहाँ पे ये कट जाएगा तो आपका डायरेक्ट हो जाएगा सोलह हज़ार पाँच सौ। तो मैंने आपको यहाँ पे तीन ट्रिक बताई थी, तीन ट्रिक आपको बताया है जो है प्रतिशतता निकालने में इसका। तो इससे ये क्वेश्चन का आपका तीन ट्रिक है, अगर आप चाहें तो जिस ट्रिक से आप चाहें उस ट्रिक से यहाँ पे लगा सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये भी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा स्टूडेंट्स।
आज का यही जो है आपका लेक्चर खत्म होता है। आपको एक क्वेश्चन दिया जा रहा है, वो भी आपको जो है इसका आंसर में कमेंट में बताना है। तो आज का जो आपका क्वेश्चन है यहाँ पे ये क्वेश्चन है पैंतीस का कितने प्रतिशत चौदह होगा, ये आपको हमें कमेंट में इसका आंसर बताना है। अगर आप इसका आंसर में कमेंट में बताते हैं तो आपका कल आपके नाम के द्वारा बताया जाएगा कि किन किन बच्चों का इसमें आंसर सही था। तो आप अपना नाम कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपका नाम क्या है और आपने क्या आंसर किया है। तो ये देखते हैं कितने स्टूडेंट्स का आंसर सही जाता है। तो उम्मीद है आप लोगों को क्वेश्चन जो है सारे के सारे समझ में आ गए होंगे। तो रेगुलर आप जुड़े रहिएगा, सात बजे आपको क्लासेस मिल जाया करेंगी। तो पार्ट टू के लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, अगले दिन आपको पार्ट टू भी मिल जाएगा। स्टूडेंट्स चलिए चलते हैं, आज की वीडियो यहीं तक। धन्यवाद। हंसते रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, लेकिन जो है पढ़ते ज़रूर रहिएगा। धन्यवाद।